गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो फ्रेंड्स, डेली सुबह आठ बजे आप हमारी इस CCC Revision क्लास को ज्वाइन कर सकते हैं। एक और क्लास हमारी चलती है CCC practice class, जो कि शाम को आठ बजे होती है। तो आप सभी इन दोनों क्लासेस को रेगुलर ज्वाइन कीजिए। अगर आने वाले दिनों में आपका CCC का एग्जाम होने वाला है तो आप सभी के लिए ये क्लासेस काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसमें हम ओवरऑल सिलेबस से क्वेश्चंस डिस्कस कर रहे हैं और सभी ऐसे क्वेश्चंस हैं जो कि CCC exam के पूछे गए इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, जिनको हम इन क्लासेस में डिस्कस करते हैं। तो उम्मीद है आप सभी ने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर किया होगा, ताकि आने वाले दिनों में जो भी क्लासेस होती हैं उन सभी के प्रॉपर नोटिफिकेशंस आप सभी को मिलते रहेंगे। और GyanXp Mobile App पे CCC का मेगा टेस्ट चल रहा है। आप सभी एग्जाम से पहले इन सभी मेगा टेस्ट को जरूर सॉल्व कीजिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हमने दिए हैं। प्लस यहाँ पे बहुत सारे फ्री मॉक टेस्ट भी अवेलेबल हैं जिनको आप दे सकते हैं। प्लस यहाँ पे CCC का कंप्लीट पेड कोर्स भी अवेलेबल है, आप चाहें तो इसे भी ज्वाइन कर सकते हैं। CCC Paid Course में आपको complete syllabus, video lectures, model papers, e book, practice set एक कंप्लीट पैकेज के फॉर्म में मिलेगा। अगर आप इस कोर्स को 10 से 15 दिन भी अच्छे से तैयारी कर लेते हैं तो आराम से एक बार में घर बैठे आप अपना CCC exam qualify कर सकते हैं। कोई भी जानकारी चाहिए तो आप हमारे दिए गए नंबर पे कॉल कर सकते हैं eight one seven four eight four double three four two. तो तैयार हो जाइए आज की क्लास के लिए। आज की क्लास भी काफ़ी यूनिक होने वाली है। तो पहला क्वेश्चन स्क्रीन पे आ चुका है, जल्दी से बताइए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। और आप सभी प्लीज़ सभी क्वेश्चंस के आंसर्स कमेंट सेक्शन में जरूर रिप्लाई कीजिए और लास्ट में आप कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए आज की क्लास में आपके कितने क्वेश्चंस करेक्ट हुए हैं। तो सबसे पहला क्वेश्चन है, ऐसे डिवाइस जिनका प्रयोग टेलीकम्युनिकेशन लाइनों पर डेटा ट्रांसमिट करने के लिए किया जाता है, ऐसा कौन सा कम्युनिकेशन डिवाइस है? ड्राइवर्स, प्लेटफॉर्म, मॉडम या फिर उपरोक्त सभी या ऑल ऑफ the above. इनमें से राइट आंसर क्या होगा जल्दी से बताइए। तो जी हाँ, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी मॉडम। मॉडम एक ऐसा डिवाइस होता है जो कि एनालॉग सिग्नल को डिजिटल में और डिजिटल सिग्नल को एनालॉग सिग्नल में कन्वर्ट करता है। इसी वजह से इसको हम मॉड्यूलेटर एंड डीमॉड्यूलेटर के नाम से भी जानते हैं। तो ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। किसी भी वेबसाइट को इंटरनेट पर उपलब्ध कराने को क्या कहा जाता है, किस नाम से जानते हैं? किसी भी वेबसाइट को इंटरनेट पर उपलब्ध कराने को क्या कहा जाता है? सर्चिंग, सर्फिंग, वेब होस्टिंग या फिर इनमें से कोई नहीं, नन ऑफ the above. जल्दी से बताइए। और आप सब प्रीवियस ऑनलाइन टेस्ट के वीडियोस देखते रहिए। किसी भी मंथ के प्रीवियस ऑनलाइन टेस्ट के वीडियोस आप देख सकते हैं, क्योंकि सेम सिलेबस है 2020, 21, 22, इन तीनों ईयर्स का जो सिलेबस है वो सेम है, कोई भी बदलाव नहीं किया गया। तो आप प्रीवियस ऑनलाइन टेस्ट के वीडियोस भी देख सकते हैं। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी वेब होस्टिंग। किसी भी वेबसाइट को इंटरनेट पर उपलब्ध कराने को क्या कहते हैं? Web hosting. Option C right answer होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन एक दस्तावेज में टेक्स्ट के पीछे धुंधला दिखाई देता है? कई बार ये चीज़ें आपने देखी होंगी, कहीं ना कहीं कई बार डॉक्यूमेंट्स में बैकग्राउंड में एक लोगो रहता है या फिर कोई इमेज रहती है जो बहुत ही धुंधली दिखाई पड़ती है। इसको किस नाम से जानते हैं? Watermark. Option C correct answer है, वाटरमार्क। ओके, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। लिब्रे ऑफिस इंप्रेस में अंतिम संपादित मींस लास्ट एडिटेड स्लाइड पर जाने के लिए शॉर्टकट कुंजी क्या है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार ट्रिपल सी एग्जाम में पूछा जा चुका है कि लास्ट एडिटेड स्लाइड की शॉर्टकट की क्या है। तो अगर आपको नहीं पता है तो कहीं पे नोट कर लीजिए। और लिब्रे ऑफिस राइटर, कैल्क, इंप्रेस, इन सभी की शॉर्टकट कीज के अलग से वीडियोस मैंने बना दिए हैं, जिसकी अलग से आपको एक प्लेलिस्ट मिल जाएगी। आप हमारे चैनल की प्लेलिस्ट में जाके चेक कर सकते हैं, या फिर इस क्लास के डिस्क्रिप्शन में हमने ये सारे इंपॉर्टेंट प्लेलिस्ट के लिंक्स ऐड कर दिए हैं, तो आप इस क्लास के बाद इस क्लास का डिस्क्रिप्शन जरूर चेक कीजिए, आपको वहाँ पे सभी इंपॉर्टेंट प्लेलिस्ट के लिंक्स मिल जाएंगे। तो जी हाँ, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा option B, alt plus shift plus F five का इस्तेमाल करते हैं लास्ट एडिटेड स्लाइड पर जाने के लिए लिब्रे ऑफिस इंप्रेस में। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, विजार्ड विकल्प निम्नलिखित में से किस मेन्यू पर स्थित है या उपलब्ध है? तो अगर आप लिब्रे ऑफिस राइटर, कैल्क, इंप्रेस का इस्तेमाल करते हैं तो आपने विजार्ड मेन्यू जरूर देखा होगा, और ये ऑप्शन कहाँ पे होता है? फाइल मेन्यू में। तो ऑप्शन ए फाइल मेन्यू इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऑटो टेक्स्ट कमांड किस मेन्यू में उपलब्ध है? ऑटो टेक्स्ट का विकल्प किस मेन्यू में उपलब्ध है? अब ये ऑटो टेक्स्ट क्या करता है, जैसे आपने ए को एप्पल से रिप्लेस किया हुआ है, तो जैसे आप अपने डॉक्यूमेंट में ए टाइप करेंगे ऑटोमेटिक आपको एप्पल टाइप किया हुआ मिल जाएगा। तो इस तरह से हम ऑटो टेक्स्ट सेटअप कर सकते हैं पर्टिकुलर कुछ वर्ड के लिए, या कुछ हम कैरेक्टर्स यूज करते हैं और उसको जैसे ही टाइप करेंगे पर्टिकुलर उस पर सेटअप किया गया वर्ड ऑटोमेटिक टाइप हो जाएगा। तो ये होता है ऑटो टेक्स्ट। मैंने लिब्रे ऑफिस राइटर के प्रैक्टिकल वीडियोस में, जो कि हमारे पेड कोर्सेज में अवेलेबल है, उसमें प्रैक्टिकल के साथ ये सारी चीज़ें हमने काफ़ी डिटेल में डिस्कस की हैं। तो ये ऑप्शन कहाँ पे होता है? ऑटो टेक्स्ट का विकल्प आपको मिलेगा टूल्स मेन्यू में। लिब्रे ऑफिस राइटर के टूल्स मेन्यू में ऑटो टेक्स्ट का विकल्प दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा विकल्प प्रिंट डायलॉग बॉक्स में उपलब्ध नहीं है? जब आप कंट्रोल प्लस पी प्रेस करते हैं तो एक आपके पास प्रिंट डायलॉग बॉक्स ओपन होकर आता है, उसमें मल्टीपल ऑप्शंस होते हैं। तो बताइए इनमें से कौन सा ऑप्शन उस डायलॉग बॉक्स में नहीं होता है? कैंसिल, सेव, पेज नंबर या फिर पेज साइज। तो ऑप्शन बी सेव का विकल्प नहीं होता है। ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा, सेव का विकल्प वहां पर नहीं होता है।
अगला क्वेश्चन है, फॉन्ट का रंग बदलने के लिए किस मेन्यू का उपयोग किया जाता है? और लिब्रे ऑफिस राइटर में डिफ़ॉल्ट फॉन्ट कलर क्या होता है, ये भी क्वेश्चन कई बार एग्जाम में पूछा गया। तो फॉन्ट का रंग या कलर बदलने के लिए किस मेन्यू का उपयोग किया जाता है? इंसर्ट, डिजाइन, एडिट या फिर फॉर्मेट। तो लिब्रे ऑफिस राइटर में एक फॉर्मेट मेन्यू दिया रहता है जहां से आप टेक्स्ट की फॉर्मेटिंग कर सकते हैं, मीन्स उसका कलर बदल सकते हैं या फिर उसका स्टाइल चेंज कर सकते हैं, उसका साइज चेंज कर सकते हैं। तो ये ऑप्शंस कहाँ पे मिलते हैं? फॉर्मेट मेन्यू में। ऑप्शन डी करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लिब्रे ऑफिस में वर्तमान विंडो को बंद करने के लिए शॉर्टकट कुंजी क्या है? अब यहाँ से दो क्वेश्चंस बनते हैं। अगर आप लिब्रे ऑफिस राइटर, कैल्क, इम्प्रेस की वर्तमान या करंट विंडो को बंद करना चाहते हैं तो एक अलग से शॉर्टकट की होती है, और अगर आप लिब्रे ऑफिस को पूरी तरह से बंद करना चाहते हैं तो उसकी एक अलग शॉर्टकट की होती है। तो सिर्फ विंडो बंद करने के लिए control plus W shortcut key का इस्तेमाल करते हैं, और अगर आप Libre Office Writer Calc close पूरी तरह से बंद करना चाहते हैं, मीन्स लिब्रे ऑफिस को पूरी तरह से बंद करना चाहते हैं तो कंट्रोल प्लस क्यू का इस्तेमाल करते हैं। तो ये भी याद रखिए, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकता है और आने वाले दिनों में पूछा जा सकता है। ओके, अगला क्वेश्चन देखिए, लिब्रे ऑफिस में बेस डेटा का फाइल एक्सटेंशन क्या? अब ये बेस डेटा होता क्या है, इसको थोड़ा सा प्रैक्टिकल के साथ देख लेते हैं ताकि आपको याद रहे। देखिए, जब आप लिब्रे ऑफिस ओपन करते हैं तो लिब्रे ऑफिस में छह अलग अलग तरह के पैकेजेस होते हैं। जैसे आप एम एस ऑफिस की बात करें तो वहाँ पे M S Word, Excel, PowerPoint, Access, इस सारे पैकेज होते हैं उसके अंदर। और यहाँ पे अगर आप लिब्रे ऑफिस ओपन करेंगे तो छह अलग अलग तरह के पैकेज मिलेंगे। सबसे पहला पैकेज क्या है? राइटर, जो कि एक डॉक्यूमेंट बनाने के लिए इस्तेमाल होता है। कैल्क एक स्प्रेडशीट होती है, इम्प्रेस प्रेजेंटेशन बनाने के लिए इस्तेमाल करते हैं, और ड्रॉ कोई ड्राइंग बनाने के लिए हम इस्तेमाल करते हैं, ये भी टूल यहाँ पे दिया गया है। प्लस मैथ फॉर्मूला, अगर आप मैथ के फॉर्मूलेज बनाना चाहते हैं, क्योंकि आप सभी को पता होगा मैथ के फॉर्मूलेज को आमतौर पे वर्ड या फिर एक्सेल या फिर आ, राइटर में आप टाइप नहीं कर सकते हैं। जैसे उसमें पावर और स्क्वायर रूट इस तरह की चीज़ें बनानी होती हैं तो उसके लिए यहाँ पे अलग से टूल दे दिया गया है, एक पैकेज दिया गया है जिसका नाम है मैथ फॉर्मूला। आप इसका इस्तेमाल करके मैथ के हर तरह के फॉर्मूले टाइप कर सकते हैं। नेक्स्ट है यहाँ पे बेस डेटाबेस। जैसे एमएस ऑफिस के अंदर एक्सेस मिलता है डेटाबेस बनाने के लिए, वैसे ही लिब्रे ऑफिस के अंदर आपको बेस डेटाबेस नाम का टूल दिया गया है। तो इसे हम डेटाबेस क्रिएट करते हैं और इसमें क्रिएट की गई फाइल का एक्सटेंशन क्या है, तो बस यही इस क्वेश्चन में पूछा गया है। लिब्रे ऑफिस में बेस डेटा का फाइल एक्सटेंशन क्या है, तो इसका फाइल एक्सटेंशन होता है डॉट ओ डी बी। याद रखिए, हाल ही के ट्रिपल सी एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछा गया है। Dot O D B file extension होता है जब आप बेस डेटाबेस में कोई फाइल क्रिएट करते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, लिब्रे ऑफिस में हेडर डालने का सही विकल्प क्या है? अब ये हेडर का ऑप्शन कहाँ पे होता है, ये क्वेश्चन भी एग्जाम में पूछा जा सकता है, तो हम यहाँ पे राइटर ओपन कर लेते हैं। हेडर या फुटर इंसर्ट करने का विकल्प आपको मिलता है इंसर्ट मेन्यू के अंतर्गत आता है। आप इंसर्ट मेन्यू का इस्तेमाल करके राइटर में हेडर या फिर फुटर को इंसर्ट कर सकते हैं। तो राइटर यहाँ पे ओपन हो रहा है, ओपन हो चुका है। जैसे हम इंसर्ट मेन्यू पे क्लिक करेंगे आपको यहाँ पे आना है नीचे, देखिए यहाँ पे हेडर एंड फुटर का ऑप्शन मिलता है। यहाँ से आप हेडर एंड फुटर को अप्लाई कर सकते हैं, ऐड कर सकते हैं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा, इंसर्ट मेन्यू में आपको जाना है और यहाँ से आपको हेडर एंड फुटर का ऑप्शन मिलेगा। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। लिब्रे ऑफिस कितनी भाषाओं का समर्थन करता है? लिब्रे ऑफिस कितनी भाषाओं का समर्थन करता है? करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी 125। अगर आप लिब्रे ऑफिस 7 का इस्तेमाल करते हैं तो 125 प्लस लैंग्वेज का इस्तेमाल कर सकते हैं, मींस अलग-अलग भाषाओं में इसका उपयोग किया जा सकता है। तो यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन सी। अगला क्वेश्चन है हेडिंग 1। यहाँ पे हेडिंग 1 का उपयोग करने के लिए शॉर्टकट कुंजी क्या है? अगर आप लिब्रे ऑफिस राइटर में हेडिंग 1 अप्लाई करना चाहते हैं तो इनमें से कौन सी शॉर्टकट की इस्तेमाल करेंगे? तो हेडिंग 1 अप्लाई करने के लिए शॉर्टकट की होती है control plus one. Option B correct answer है। और ऐसे अगर आप हेडिंग 2 अप्लाई करना चाहते हैं तो C T R L plus two इस्तेमाल करेंगे। हेडिंग 3 के लिए 3 होता है, हेडिंग 4 के लिए 4 और हेडिंग 5 के लिए 5। तो इन सभी शॉर्टकट कीज का इस्तेमाल कर सकते हैं हेडिंग्स के लिए। तो ऑप्शन बी करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, लिब्रे ऑफिस में पेज ब्रेक डालने के लिए किस शॉर्टकट कुंजी का उपयोग किया जाता है? देखिए क्वेश्चन कई सारे ऐसे होते हैं जो बार-बार रिपीट होते हैं बट उनको पूछने का तरीका चेंज कर दिया जाता है। रीजन ये है कि सिलेबस सेम है तो जाहिर सी बात है कहीं ना कहीं उसी सिलेबस पे बेस्ड क्वेश्चंस बनते हैं, तो क्वेश्चंस बार-बार रिपीट हो सकते हैं। और कई सारे ऐसे क्वेश्चंस हैं जो कि बार-बार पिछले कई महीनों से लगातार टपर्स एग्जाम में रिपीट हो रहे हैं। तो पेज ब्रेक करने के लिए कंट्रोल प्लस इंटर का इस्तेमाल करते हैं। ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाएगा। आप सभी कमेंट सेक्शन में बताइए लाइन ब्रेक की शॉर्टकट की क्या है। हाल ही की क्लास में मैंने इसके बारे में बताया था, लाइन ब्रेक करने की शॉर्टकट की क्या है, जल्दी से कमेंट सेक्शन में बताइए। ओके, अगला क्वेश्चन देखिए, गूगल ड्राइव पर सीधे दस्तावेज अपलोड करने के लिए निम्न में से किस शॉर्टकट कुंजी का उपयोग किया जाता है? गूगल ड्राइव क्या है, क्लाउड स्टोरेज है। इसमें कितने जीबी डेटा स्टोरेज मिलता है, तो 15 जीबी तक की आप डेटा इसमें फ्री में इस्तेमाल कर सकते हैं इस क्लाउड स्टोरेज को, और यहाँ पे 15 जीबी तक की फाइल्स को अपलोड कर सकते हैं। ये भी एग्जाम में पूछा जा चुका है, गूगल ड्राइव पे आपको कितना मुफ्त स्पेस मिलता है, तो 15 जीबी।
अगर आप गूगल ड्राइव पे कोई फाइल अपलोड करना चाहते हैं, कोई दस्तावेज या डॉक्यूमेंट अपलोड करना चाहते हैं, तो उसकी शॉर्टकट की क्या है? इस क्वेश्चन में पूछा गया, तो शिफ्ट प्लस यू का इस्तेमाल करते हैं। ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा shift plus U. Next question देखिए, लिब्रे ऑफिस राइटर में किस मेन्यू में ऐड पेज का विकल्प होता है? कई बार हम कोई डॉक्यूमेंट बनाते हैं तो वहाँ पे पेज ऐड करने की ज़रूरत होती है। जल्दी से बताइए ऑप्शन कहाँ पर होता है। और जिन लोगों ने अभी तक GyanXp mobile app download नहीं किया है, प्लीज़ आप प्ले स्टोर पे जाइए, सर्च कीजिए GyanXp, यहाँ से आप हमारा मोबाइल ऐप डाउनलोड कर सकते हैं। इस मोबाइल ऐप पे ट्रिपल सी मेगा टेस्ट 2022 चल रहा है जो कि बिल्कुल फ्री है। आप सभी एग्जाम से पहले इस मेगा टेस्ट को जरूर दीजिए। बहुत से फ्री टेस्ट यहाँ पे अवेलेबल करा दिए गए, प्लस यहाँ पे ट्रिपल सी और ओ लेवल के पेड कोर्सेज भी अवेलेबल हैं। तो वापस आते हैं इस क्वेश्चन पे, जल्दी से बताइए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा। ऑप्शन ए फॉर्मेट मेन्यू। कहाँ पे होता है? फॉर्मेट मेन्यू में। लिब्रे ऑफिस राइटर में लाइन की शुरुआत में जाने के लिए किस शॉर्टकट कुंजी का उपयोग किया जाता है? बहुत ही बेसिक क्वेश्चन है, इससे पहले भी हमने इस तरह के क्वेश्चंस अपने ट्रिपल सी एग्जाम की प्रैक्टिस क्लासेस में डिस्कस किया है। तो जी हाँ, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। वेरी गुड, आप सभी को इसी तरह से सभी क्वेश्चंस के आंसर्स याद रखने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Libre Office control plus, Libre Office में कंट्रोल प्लस जी की शॉर्टकट कुंजी का प्रयोग किसके लिए किया जाता है? एक और क्वेश्चन आप सभी के लिए कमेंट सेक्शन में बताइए। C T R L control plus H shortcut key का इस्तेमाल किस लिए किया जाता है? Control plus H shortcut key का इस्तेमाल किस लिए किया जाता है? तो control plus G go to page के लिए इस्तेमाल करते हैं, ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा। और कंट्रोल प्लस एच का इस्तेमाल किस लिए किया जाता है? फाइंड एंड रिप्लेस के लिए। ओके, और इसी तरह से मैंने पूछा था एक और क्वेश्चन, आप सभी ने, बहुत से लोगों ने कमेंट सेक्शन में रिप्लाई किया है। आ, लाइन ब्रेक की शॉर्टकट की क्या है? तो ये होता है शिफ्ट प्लस एंटर का इस्तेमाल करते हैं। लिब्रे ऑफिस में फाइल का नाम कहाँ प्रदर्शित होता है? Libre Office Writer, Calc, Impress, इन सभी के लिए क्वेश्चन हो सकता है। जो फाइल नेम होता है वो कहाँ पर दिखाई पड़ता है? एक और क्वेश्चन यहाँ से बनता है जो कि ट्रिपल सी एग्जाम में पूछा गया है। लिब्रे ऑफिस में डिफॉल्ट फाइल नेम क्या होता है? तो ये होता है अनटाइटल्ड। डिफॉल्ट फाइल नेम क्या होता है? अनटाइटल्ड। और ये कहां पर दिखाई पड़ता है? Title bar, means option C right answer हो जाएगा। टाइटल बार किसी भी एप्लीकेशन का सबसे ऊपरी भाग होता है जिसको हम टाइटल बार के नाम से जानते हैं, और यहीं पे फाइल नेम दिखाई पड़ता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सेव एज के लिए शॉर्टकट कुंजी क्या है?
सेव एज के लिए शॉर्टकट कुंजी क्या है? कंट्रोल प्लस एस सेव के लिए शॉर्टकट की होती है। और सेव एज के लिए हम कौन सी शॉर्टकट की इस्तेमाल करेंगे? F twelve. F twelve shortcut की का इस्तेमाल किया जाता है सेव एज के लिए। लिब्रे ऑफिस में डिजिटल सिग्नेचर ऑप्शन किस मेन्यू में उपलब्ध है? ये क्वेश्चन मोस्ट पॉपुलर क्वेश्चन है, पिछले महीने कई बार अलग अलग शिफ्ट में ये क्वेश्चन पूछा गया था। तो ये ऑप्शन कहाँ पे होता है? फाइल मेन्यू में। ऑप्शन ए करेक्ट आंसर हो जाएगा, फाइल मेन्यू में डिजिटल सिग्नेचर का ऑप्शन उपलब्ध है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कट कॉपी और पेस्ट कमांड किस मेन्यू में है? कट कॉपी और पेस्ट कमांड किस मेन्यू में है? इन सभी के शॉर्टकट कीज भी पूछे जाते हैं। कट के लिए क्या होता है? C T R L plus X, और कॉपी के लिए कंट्रोल प्लस सी, और पेस्ट करने के लिए कंट्रोल प्लस वी का इस्तेमाल करते हैं। तो ये सभी शॉर्टकट कीज आप सभी याद रखिएगा, क्योंकि यहाँ से भी क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। और ये ऑप्शंस कहाँ पे आपको मिलते हैं? एडिट मेन्यू के अंदर आपको दिखाई पड़ेंगे। तो ऑप्शन सी एडिट मेन्यू इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। Very good. Libre office में रूलर की शॉर्टकट कुंजी क्या है? अब ये रूलर क्या होता है और कैसे आप इसे इनेबल या डिसेबल कर सकते हैं वो भी देख लीजिए। जैसे हम यहाँ पे राइटर ओपन करते हैं तो यहाँ पर ये पोर्शन आपको जो दिख रहा है ये क्या है? रूलर है। ये रूलर ऑप्शन है। इसको आप कहाँ से इनेबल या डिसेबल कर सकते हैं? तो आपको जाना है व्यू मेन्यू में, और यहाँ पे आपको रूलर को इनेबल या डिसेबल करने का ऑप्शन मिल जाएगा। इसके शॉर्टकट की क्या होती है? Control plus shift plus R. आप जैसे यहाँ पे क्लिक करेंगे रूलर यहाँ से हाइड हो चुका है, और सेम शॉर्टकट की का इस्तेमाल करके आप रूलर को इनेबल या डिसेबल दोनों कर सकते हैं। सेम शॉर्टकट की होती है। तो राइट आंसर क्या होगा? Control plus shift plus R means option A correct answer है। तो आप सभी से रिक्वेस्ट है, आप सभी प्रीवियस ऑनलाइन टेस्ट के वीडियोस जरूर देखिए। सभी इंपॉर्टेंट वीडियोस के प्लेलिस्ट के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, तो आपको इधर उधर कहीं जाने की जरूरत नहीं। आप डिस्क्रिप्शन चेक कीजिए, वहां पे सभी इंपॉर्टेंट प्लेलिस्ट के लिंक्स दिए गए हैं। सुपरस्क्रिप्ट के लिए किस शॉर्टकट कुंजी का उपयोग किया जाता है? सुपरस्क्रिप्ट के लिए किस शॉर्टकट कुंजी का उपयोग किया जाता है? तो सुपरस्क्रिप्ट या फिर सबस्क्रिप्ट कई बार एग्जाम में इनकी शॉर्टकट कीज पूछे जाते हैं। तो सुपर के लिए control plus shift plus P का इस्तेमाल करते हैं, और अगर पूछा जाता है सबस्क्रिप्ट तो सबस्क्रिप्ट के लिए control plus shift plus B का इस्तेमाल करेंगे। तो यहाँ पे सुपरस्क्रिप्ट पूछा गया means option B correct answer हो जाएगा। Control plus shift plus P का इस्तेमाल करते हैं सुपरस्क्रिप्ट के लिए। लिब्रे ऑफिस में ऐड कमेंट का विकल्प किस मेन्यू में होता है? अगर आप लिब्रे ऑफिस में कमेंट ऐड करना चाहते हैं तो ये विकल्प किस मेन्यू में होता है, जल्दी से बताइए।
ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा। इंसर्ट मेन्यू में आपको ऐड कमेंट या फिर इंसर्ट कमेंट का विकल्प दिखाई पड़ता है या मिलता है। निम्नलिखित को क्रम में रखें। अब यहाँ पे आपके पास तीन ऑप्शंस हैं, स्टेटस बार, टाइटल बार और स्टैंडर्ड बार। तो जब भी आप कोई विंडो देखते हैं सबसे पहले क्या होता है? सबसे पहले टाइटल बार होता है। इसके बाद आपको क्या मिलता है? स्टैंडर्ड टूल बार होता है, स्टैंडर्ड टूल बार। और सबसे नीचे क्या होता है? स्टेटस बार। स्टेटस बार कहाँ पे होता है? सबसे नीचे। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? Title bar, standard bar, standard tool bar इसको बोलते हैं, और status bar. Option C correct answer है। ये भी थोड़ा सा डिफरेंट टाइप का क्वेश्चन पूछा गया है और ये भी पिछले महीने ट्रिपल सी एग्जाम में सेम टू सेम इसी तरह से पूछा गया था। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से कौन पेज मार्जिन का उदाहरण नहीं है? पेज मार्जिन, जैसे कि हम यहाँ पे राइटर का कोई भी डॉक्यूमेंट क्रिएट करते हैं तो आपने देखा होगा जब हम डॉक्यूमेंट पे टाइप करते हैं तो कहीं यहाँ से टाइप होता है, मीन्स ये एरिया जो होता है वो सिर्फ टेक्स्ट कंटेंट के लिए होता है। ऊपर की तरफ, नीचे की तरफ, लेफ्ट और राइट, ये क्या होता है? मार्जिन होता है। तो ये सेंटर मार्जिन ऑप्शन नहीं होता है, लेफ्ट राइट टॉप बॉटम, ये चार मार्जिन का ऑप्शन होते हैं। पूछा गया था निम्नलिखित में से कौन पेज मार्जिन का उदाहरण नहीं है? राइट आंसर हो जाएगा option C, centre page margin नहीं होता है। लिब्रे ऑफिस में न्यूनतम फॉन्ट आकार क्या है? अब न्यूनतम की बात करें तो न्यूनतम होता है टू और मैक्सिमम क्या होता है? एक हज़ार होता है, लगभग nine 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 point nine nine होता है जो कि एक हज़ार के बराबर है। बट यहाँ पे देखिए टू का ऑप्शन नहीं दिया गया है। रीजन क्या है? ड्रॉप डाउन मेन्यू में मिनिमम फॉन्ट साइज होता है, मिनिमम फॉन्ट साइज होता है सिक्स और मैक्सिमम होता है नाइन्टी सिक्स। तो ये ड्रॉप डाउन मेन्यू से रिलेटेड पूछा गया है। अगर यहाँ पे टू का ऑप्शन दिया गया होता है तो टू करेक्ट हो जाता है, बट यहाँ पे क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी सिक्स। और इसी तरह से मैक्सिमम अगर दिया जाता है तो नाइन्टी सिक्स। ये ड्रॉप डाउन मेन्यू जो होता है, अगर हम यहाँ पे राइटर ओपन करते हैं तो राइटर में देखिए मिनिमम फॉन्ट साइज क्या है, अगर हम ऊपर जाएंगे तो मिनिमम आपको सिक्स दिखेगा और मैक्सिमम नीचे देखिए यहाँ पे नाइन्टी सिक्स दिया गया, तो ये मैक्सिमम होता है ड्रॉप डाउन मेन्यू में। बट अगर आप यहाँ पे टाइप करते हैं मैनुअली तो आप यहाँ पे कितना कर सकते हैं, एक हज़ार तक भी कर सकते हैं। ओके, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन बी सिक्स। अगला क्वेश्चन देखिए, लिब्रे ऑफिस में पिछले अनफॉर्मेटेड टेक्स्ट की शॉर्टकट कुंजी क्या है? यहाँ पे बाय मिस्टेक पिछले लिखा गया है और यहाँ पे होना चाहिए पेस्ट।
पेस्ट अनफॉर्मेटेड टेक्स्ट की शॉर्टकट कुंजी क्या है? ये भी लिब्रे ऑफिस में होता है। और ये ऑप्शन होता कहाँ पे वो भी आप देख लीजिए, ये आपको मिलेगा एडिट मेन्यू में। पेस्ट अनफॉर्मेटेड टेक्स्ट, ये ऑप्शन आपको यहाँ पे मिल रहा है पेस्ट स्पेशल के अंदर। इसमें आपको paste special control plus shift plus V option होता है, शॉर्टकट की का इस्तेमाल करते हैं। और पेस्ट अनफॉर्मेटेड टेक्स्ट के लिए किसका इस्तेमाल करेंगे? Control plus alt plus shift plus V का इस्तेमाल करते हैं। ओके, तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? Control plus alt plus shift plus V, option A correct answer हो जाएगा। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, लिब्रे ऑफिस में डबल अंडरलाइन के लिए शॉर्टकट की क्या है? डबल अंडरलाइन, जैसे आप यहाँ पे लिखते हैं ए बी सी, तो अंडरलाइन कंट्रोल प्लस यू इस्तेमाल करते हैं, एक सिंगल लाइन आ जाएगी। बट अगर आप डबल अंडरलाइन करना चाहते हैं तो control plus D, Libre Office में किसका इस्तेमाल करेंगे? Control plus D double underline करने के लिए। तो ऑप्शन ए करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो ये था आज की क्लास का लास्ट क्वेश्चन। आप सभी रेगुलर सुबह आठ बजे और शाम आठ बजे की हमारी क्लासेस को ज्वाइन करते रहिए अगर आप ट्रिपल सी एग्जाम देने वाले हैं या फिर आपका ट्रिपल सी एग्जाम होने वाला है तो जल्दी से कमेंट सेक्शन में बताइए आज की क्लास में आपके कितने क्वेश्चंस करेक्ट हुए हैं। डेली इन दोनों क्लासेस में हम थर्टी थर्टी क्वेश्चन डिस्कस करते हैं, तो इन दोनों में कम से कम आपके ट्वेंटी प्लस क्वेश्चंस डेली हर एक क्लास में आपके करेक्ट होने चाहिए। अगर इससे क्वेश्चंस कम करेक्ट हो रहे हैं तो और ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत है। ट्रिपल सी एग्जाम अगर आप एक बार में क्वालिफाई करना चाहते हैं तो उसका एक सिंपल सा तरीका है। सबसे पहले आपको सिलेबस कंप्लीट करना है, उसके बाद आपको प्रैक्टिस करनी है। कुछ लोग क्या करते हैं, मल्टीपल टाइम्स ट्रिपल सी का एग्जाम देते हैं बट क्वालिफाई नहीं होता है। रीजन ये होता है कि आप एग्जाम जब आने वाला होता है उससे कुछ टाइम पहले आप कुछ एमसीक्यूज़ के वीडियोस देखते हैं या फिर आप मॉडल पेपर सॉल्व करते हैं या फिर कुछ प्रैक्टिस सेट्स वगैरह सॉल्व कर लेते हैं। आपको डिटेल सिलेबस का नॉलेज नहीं होता है, इसी वजह से आप एग्जाम को क्वालिफाई नहीं कर पाते हैं, क्योंकि सेम क्वेश्चंस को मल्टीपल तरीके से पूछा जा सकता है। जब तक आप सिलेबस नहीं कंप्लीट करेंगे आपको टॉपिक के बारे में जानकारी नहीं होगी और क्वेश्चंस को अगर घुमा फिर आगे पूछा जाता है तो आप उनके राइट आंसर्स नहीं दे पाएंगे। इसी वजह से हर एक बैच को हर एक मंथ में मैं सजेस्ट करता हूं आप सिर्फ 10 से 15 दिन तैयारी कीजिए, बट अच्छे से तैयारी कीजिए, अच्छे कंटेंट के साथ तैयारी कीजिए। आप सबसे पहले सिलेबस कंप्लीट कीजिए, उसके बाद प्रैक्टिस कीजिए, आराम से आप अपना ट्रिपल सी एग्जाम क्वालिफाई कर सकते हैं। और अगर आप कंप्लीट तैयारी करना चाहते हैं तो हमने अपने GyanXp Mobile App पे ट्रिपल सी का कंप्लीट कोर्स लॉन्च किया हुआ है, जिसमें आपको complete syllabus, video lectures, model papers, e book, practice set, ये सारी चीज़ें बहुत ही मिनिमम प्राइस में अवेलेबल हैं। आप ज्वाइन कर सकते हैं। थ्री फोर्टी नाइन रुपीज़ का ये कोर्स है जिसमें ये सारी चीज़ें मिलेंगी। बट अगर आप इसे इकतीस मार्च तक ज्वाइन करते हैं तो आपको एडिशनल दस परसेंट का डिस्काउंट दिया जा रहा है, तो आप इस डिस्काउंट को भी ले सकते हैं। जल्दी से जल्दी आप सभी ज्वाइन कर लीजिए।
डिस्काउंट लेने के लिए आप डिस्काउंट कोड यूज करेंगे G X P, G X P ten, G X P ten discount code का इस्तेमाल करके आप इस कोड में, इस प्राइस में एडिशनल टेन परसेंट का डिस्काउंट पा सकते हैं। इस बारे में कोई भी जानकारी चाहिए तो आप हमारे दिए गए नंबर पे कॉल करके हमारी टीम से बात कर सकते हैं, या फिर कोर्स के बारे में कोई भी जानकारी चाहिए, इस कोर्स में क्या मिल रहा है, कैसे तैयारी करनी है, सारी डिटेल आपको हमारे इस नंबर पे प्रोवाइड की जाएगी। और ये सभी इंपॉर्टेंट ई बुक्स हमारी वेबसाइट GyanXp डॉट कॉम पे अवेलेबल हैं। प्लस इन सभी का डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, तो आप चाहें तो यहाँ से भी ले सकते हैं। सभी मोस्ट इंपॉर्टेंट ई बुक्स हैं। ट्रिपल सी एग्जाम एक अच्छे ग्रेड से क्वालिफाई करने के लिए बहुत ही रिसर्च के साथ हमने इन ई बुक्स को लॉन्च किया है। तो बस इस क्लास में इतना ही। डेली सुबह आठ बजे और शाम आठ बजे आप सभी क्लासेस को ज्वाइन करते रहिए। एक भी क्लास आपकी मिस नहीं होनी चाहिए। अगर आप ट्रिपल सी एग्जाम एक अच्छे ग्रेड से क्वालिफाई करना चाहते हैं तो रेगुलर आप इन सभी क्लासेस को ज्वाइन कीजिए। प्लस आप प्रीवियस ऑनलाइन टेस्ट के वीडियोस देखते रहिए। मेरी तरफ से आप सभी को ऑल द बेस्ट, ढेर सारी शुभकामनाएं। अगर कोई भी क्वेश्चन होता है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं, या फिर आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कीजिए। टेलीग्राम पे जाइए, सर्च कीजिए GyanXp, या फिर डिस्क्रिप्शन में हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक दिया गया है। यहाँ पे आपको सभी लेटेस्ट अपडेट प्रोवाइड किए जाते हैं। प्लस सभी इंपॉर्टेंट प्लेलिस्ट के लिंक्स भी हम शेयर करते रहते हैं। सभी वीडियोस के लिंक्स या क्लासेस के अपडेट्स आपको यहाँ पे मिलते रहेंगे। तो आप सभी GyanXp टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन कीजिए। तो मिलते हैं शाम को आठ बजे, तब तक के लिए bye bye, thank you, thank you for watching.